हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों मैं फिर से लेकर आया हूँ और यहाँ पे twenty most important fix preposition, twenty fix most important fix preposition, इसका यूज़ कहाँ, कब और कैसे करते हैं, इसका जो है मैं रूल यहाँ पे बताने वाला हूँ। आप सारे रूल को नोट कर लीजिएगा। अच्छा, और इस वीडियो को आप हमें टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम ऐप को टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड करके वहाँ पे Success Platform key बिना स्पेस किए हुए दिए हुए ज्वाइन कर लेंगे। ज्वाइन होने के बाद जितने भी मैं वीडियो अभी अपलोड कर रहा हूँ इंग्लिश से रिलेटेड, सारे के सारे वीडियो वहाँ पे मिलेंगे और उसमें सारे के सारे रूल आपको इकट्ठे वहाँ पे मिल जाएंगे। साथ ही साथ इस वीडियो को आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में भी जाकर देख सकते हैं, जहाँ पे प्लेलिस्ट में बना बना दिया हूँ, वहाँ से सारे के सारे आपको वीडियो मिल जाएंगे। ठीक है, चलिए तो आज का अपना सेशन शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है rice sells dash rupees ten a kilo. यहाँ पे कौन सा फिक्स Preposition का यूज़ करेंगे? यहाँ पे करेंगे हम एट का यूज़ करेंगे। ठीक है, यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे? एट। अब रूल क्या है, जब इंडिकेट करे, जब इंडिकेट करता हो, क्या करता हो, इंडिकेटिंग किस चीज़ का, प्राइस का, किस चीज़ का, रेट का, किस चीज़ का, स्पीड का। ठीक है, तब हम क्या यूज़ करते हैं, प्राइस, रेट, स्पीड, तब हम यूज़ करते हैं एट का। ठीक है, एट फिक्स Preposition का यूज़ करेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चिल्ड्रन are dash play. जब ध्यान रखिएगा कोई कंटिन्यूअस, ठीक है, कोई कंटिन्यूअस एक्टिविटी जब होती रहती है, ठीक है, एक्टिविटी होती रहती है, तब वहाँ पे हम क्या फिक्स Preposition यूज़ करते हैं, एट का। तो यहाँ पे क्या फिल करेंगे, एट। ठीक है, बी इसका ऑप्शन होगा। नेक्स्ट नेक्स्ट है कि he preferred death dash dishonour. He prefer he preferred death dash honour, कौन सा फिक्स Preposition का यूज़ करेंगे? तो प्रीफर के साथ मैंने कितनी बार बताया कि यहाँ पे फिक्स Preposition टू लगता है। ठीक है, he preferred death to dishonour, है ना, अपमान से उसको मरना ज़्यादा पसंद है ना, उसका अपमान, उसको अपमान पसंद नहीं है बल्कि उसको मरना पसंद है अपमान से। ठीक है, चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट है कि he inquired dash the case, he inquired into the case. ठीक है, he inquired into the case होगा। इंक्वायर्ड इनटू का मतलब होता है जांच करना, है ना, इंक्वायर्ड इनटू का मतलब होता है जांच जांच करना, ठीक है, किसी चीज़ के बारे में जांच करना। He inquired into the case, उस केस में जांच चल रही थी, है ना, या जांच चली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि can you swim dash the river. देखिए ये रिवर है, ठीक है, पानी बह रहा है, आप इस छोर पे हैं, इधर कोई दूसरा एंड है, ठीक है। क्या करें, can you swim across the river, in the river, to the river, under the river, ठीक है। तो यहाँ पे जो होगा अक्रॉस होगा, ठीक है। अक्रॉस का मतलब क्या होता है, अगर कोई बंदा इस तरफ से दूसरे तरफ चला जाए, ठीक है, तैरते हुए, उसको क्या कहते हैं, अक्रॉस। अक्रॉस का मतलब होता है एक तरफ से दूसरे छोर या एक छोर से दूसरे छोर की ओर जाना, ठीक है। जब तैरते हुए कोई व्यक्ति एक छोर से दूसरी छोर चला जाए तब वहाँ पे अक्रॉस का यूज़ करते हैं, can you swim across the river, ठीक। चलिए नेक्स्ट है कि हैमलेट वॉज, ठीक है, Hamlet was Hamlet was written dash Shakespeare. क्या होना चाहिए यहाँ पे, विथ, फॉर, टू, बाई। तो देखिए यहाँ पे जो होगा रिटन बाई होगा, ठीक है। पैसिव फॉर्मेशन में जब हम यूज़ करते हैं किसका, पैसिव फॉर्मेशन में भी यूज़ करते हैं कि एक तो बाई का यूज़ करते हैं, ठीक है, जहाँ पे आपको क्या होगा भी थ्री प्लस बाई का यूज़ करते हैं, है ना। ही हैमलेट, हैमलेट वॉज, हैमलेट एक, एक प्रकार का यहाँ पे कह सकते हैं कि एक बुक था, एक उपन्यास जिसको कहिए, एक शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया था, ठीक है। तो या फिर दूसरे सेंस में यहाँ पे बाई का मतलब होता है द्वारा के सेंस में भी होता है, किसी के द्वारा, ठीक है, किसी के द्वारा। तब यहाँ पे किसी के द्वारा लिखा गया है, शेक्सपियर के द्वारा। हैमलेट एक कोई बुक है, उपन्यास है कोई किसी प्रकार का, उसके उसको लिखा गया है शेक्सपियर के द्वारा, ठीक। चलिए, तो द्वारा के सेंस में या पैसिव फॉर्मेशन में भी यूज़ होता है। चलिए, he was wandering dash the town, यहाँ पे क्या फील करेंगे, वंडरिंग अबाउट, ठीक है। अबाउट कब यहाँ पे यूज़ करेंगे, जब कोई स्थान का अगर बात करता हो और उसके इधर उधर घूमने की बात करता हो, के इधर उधर, ठीक है, या कोई स्थान के इधर उधर की बात हो, मीन्स कि कोई भी स्थान पर घूमने की बात हो, एक जगह से दूसरी जगह जाने की बात हो, तो ही वहाँ पे वंडरिंग, वंडरिंग मतलब इधर उधर जाने की बात हो या भटकने की बात हो, तब उस सेंस में हम यूज़ करते हैं he was wandering about the town. पूरे वो शहर में घूम घूम कर इधर उधर या उधर उधर घूम रहा था, या पूरे शहर को वो घूम रहा था, है ना। चलिए नेक्स्ट क्या है यहाँ पे, he prevented me dash doing this work. Prevented के साथ जो फिक्स Preposition लगता है वो होता है from. Prevented from, he prevented me from doing this work, वह इस काम को करने से मुझे रोका। प्रिवेंट का मतलब होता है रोकना, प्रिवेंट का मतलब होता है रोकना, और प्रिवेंट का जो फिक्स Preposition होगा वो होगा from. Next, may God bless you dash son.
यहाँ पे जो फिक्स Preposition होगा वो होगा with. May God bless you with a son, ठीक है। यहाँ पे जो यूज़ करेंगे may God bless with a son, to नहीं, बाय नहीं, फॉर नहीं, ठीक है। जब यहाँ पे विश की बात हो रहा है और किसी पर्सन के सेंस में बात हो रहा है, तब वहाँ पे हम विद का यूज़ करते हैं। विश और साथ ही पर्सन, देन विद का यूज़ करते हैं। May God bless you with a son, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है, he filed suit dash suit. देखिए यहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंग रूल है, यहाँ पे भी जब इंडिकेट करता हो, ठीक है, इंडिकेटिंग मच रेपिटिशन, ठीक है, रेपिटिशन मीन्स कि दोहराना, बार बार किसी चीज़ का दोहराना। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, he fired suit dash suit means कि दोहराया जा रहा है सूट पर सूट, मीन्स कि आफ्टर सूट आफ्टर सूट, वो फायर कर रहा है एक के बाद एक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो फिक्स Preposition होगा क्या होगा देखते हैं। He was accused dash theft, he was accused of theft, ठीक है। एक्यूज के साथ क्या फिक्स Preposition लगता है, ऑफ लगता है, याद रखिएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट है congratulation dash your success. Congratulation के साथ कितने बार मैंने बताया कि कॉन्ग्रेचुलेशन के साथ फिक्स Preposition ऑन लगता है, ठीक है, रट लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट है कि एम डैश योर ड्यूटी. जब भी एम की बात हो, ठीक है, जब भी एम की बात हो तो एम के साथ जो Preposition होता है वो होता है एट, ठीक है। एम के साथ जो फिक्स Preposition होता है एट, एट, ठीक है। जब कोई दिशा या कोई लक्ष्य निर्धारित हो तो वहाँ पे क्या होता है, आपका एट Preposition यूज होता है। चलिए next, he is sick dash fever, he is sick dash fever. अब यहाँ पे क्या हो सकता है, के कारण या से, ठीक है, के कारण या से का बोध होता हो जब यहाँ पे बात हो, जैसे he is sick dash fever, तो क्या होगा यहाँ पे, सिक विद फीवर, ठीक है, वह फीवर से क्या है, पीड़ित है, वह फीवर से पीड़ित है, तब वहाँ पे हम यहाँ क्या यूज़ करेंगे, विद का यूज़ करेंगे, he is sick with fever, ठीक है। कोई बीमारी से ग्रसित हो व्यक्ति तो वहाँ पे हम यूज़ करेंगे विद। चलिए next, the train started dash time, on time, by time, at time, in time, what, ठीक है। यहाँ पे जो होगा बात हो रहा है ट्रेन, ट्रेन का स्टार्ट होना कहाँ पे होगा, ऑन टाइम में होगा, ठीक है। इसका फिक्स Preposition क्या होगा, ऑन टाइम होगा, ठीक है, मीन्स कि समय पर, समय पर, ध्यान रखिएगा, ऑन टाइम मतलब समय पर, ठीक है। एक होता है इन टाइम भी होता है, ध्यान रखिए, एक क्या होता है, इन टाइम होता है, इन टाइम, यहाँ पे इन टाइम लिख देते हैं। इन टाइम का मतलब क्या होता है, समय से, समय से, ठीक है। इन टाइम का मतलब होता है समय से और ऑन टाइम होता है समय पर, <clears throat> ठीक। इन टाइम मतलब समय पे और ऑन टाइम होता है समय पर। तो ध्यान रखिएगा, एक छोटी छोटी ऐसी मिस्टेक आप नहीं करेंगे, ठीक है। जब भी आप इस तरह का क्वेश्चन करेंगे तो छोटी छोटी मिस्टेक नहीं करेंगे। चलिए, अगर यहाँ पे एग्जाम्पल की अगर बात करें तो क्या हो सकता है, जैसे कि examination start on time, examination start on time, तब वहाँ पे क्या होता है, कोई एक निश्चित समय होता है, जैसे कि एग्जाम का तो फिक्स टाइम होता है कि अगर दस बजे स्टार्ट स्टार्ट होना है, ग्यारह बजे स्टार्ट होना है, तो एग्जाम उसी एग्जैक्ट टाइम पे ही स्टार्ट होता है। लेकिन हम कहते हैं कि जबकि we reach the examination centre in time, मतलब क्या है कि एक समय दिया गया था, उस समय के दौरान, उस समय के अवधि में, उस समय के दौरान आप वहाँ पे पहुँच जाते हैं। मीन्स कि अगर दस बजे से एग्जामिनेशन है, आप दस बजे से पहले कभी भी पहुँच सकते हैं, यहाँ पे कोई फिक्स टाइम की बात नहीं हो रहा है, तो वहाँ पे इन का यूज़ करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Don't cry dash spilled milk. सबसे पहले ये क्या है, एक तरह से एक ये है आपका ईडियम, है ना, एक तरह से क्या है ईडियम, मतलब क्या होता है, व्यर्थ का अफसोस करना, ठीक है, व्यर्थ का अफसोस करना। यहाँ पे लिखा हुआ है क्राई स्पी क्राई, क्राई के साथ क्या लगता है, ओवर लगता है, ठीक है, क्राई ओवर स्पिल्ड मिल्क मतलब क्या होता है, व्यर्थ का अफसोस करना। तो यहाँ पे ओवर का यूज़ करेंगे, यहाँ पे डोंट लिखा है, मीन्स कि व्यर्थ का अफसोस ना करें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या कि he married dash daughter of a rich man, ठीक है, he is married dash daughter of a rich man. देखिए तो यहाँ पे क्या होगा, मैरिड टू होगा या मैरिड विद होगा, यहाँ पे एक रूल समझ लीजिए, ठीक है। मैरिड टू कब लगता है, जब कोई वुमेन की बात हो, ठीक है, जब कोई वुमेन की बात हो तब वहाँ पे मैरिड टू का यूज़ करते हैं, है ना। जैसे एग्जाम्पल, एग्जाम्पल क्या हो सकता है, Ram was married to, Ram was married to a famous doctor, ठीक है। Ram was married to a famous doctor means कि राम क्या है, शादी कर रहा है एक फेमस डॉक्टर से, या फेमस डॉक्टर यानी कि कोई फीमेल से, या मीन्स वुमेन से, ठीक है, फीमेल या कि कोई वुमेन से। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जब कोई व्यक्ति किसी स्त्री से शादी की बात होती तो वहाँ पे हम मैरिड टू का यूज़ करते हैं। यहाँ भी ही किसके साथ मैरिड कर रहा है, कोई एक रिच मैन के डॉटर से शादी कर रहा है, तो कोई व्यक्ति है, चाहे ही सी इट कोई नेम हो, तो यहाँ पे कोई नाम में कौन है, कोई व्यक्ति है, ही, ठीक है। ही किसके लिए आता है, कोई मेल के लिए आता है। जब मेल की बात हो और फीमेल से शादी की बात हो वहाँ पे टू का यूज़ करते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अगर विद की बात हो तो ध्यान रखिएगा, यहाँ ठीक अपोजिट हो जाता है। विद किसके साथ लगता है? मैन के साथ लगता है, ठीक है। अगर विद का यूज़ करते हैं हम तो किसके साथ यूज़ होता है? अगर विद का यूज़ करते हैं तो मैन का यूज़ होता है, ठीक है। कब? जैसे कि कोई महिला किसी पुरुष के साथ शादी कर रही हो तो वहाँ पे क्या होता है, जैसे कि she was married with Ram, ठीक है, she was married with Ram, ठीक है। ये रूल काफ़ी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखिएगा। Next, he came dash train. अब देखिए कोई व्हीकल से कोई मीन्स की सफ़र करता हो, ट्रैवल करता हो, ठीक है, कोई व्हीकल कोई सवारी से ट्रैवल करता हो, तब वहाँ पे हम बाय का यूज़ करते हैं। अगर पैदल की बात होता है तो पैदल के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? ऑन का यूज़ करते हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्या है कि the train is running dash sixty kilometre an hour. अभी मैंने बताया था कि कोई चीज़ इंडिकेटिंग करता हो किस चीज़ का, इंडिकेटिंग रेट, प्राइस, स्पीड। तो यहाँ पे स्पीड की बात हो रही है। स्पीड के लिए मैं क्या बताया था कि यहाँ पे फिक्स Preposition एट का यूज़ होता है। तो गाइस यहाँ पे कुल ट्वेंटी जो है क्वेश्चन मैंने कराए, ट्वेंटी क्वेश्चन और ट्वेंटी जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट Preposition, ठीक है। ट्वेंटी क्वेश्चन में जो Preposition का इंपॉर्टेंट रूल था वो मैंने आप लोगों को सिखाया। आई होप कि वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को आप टेलीग्राम पे फॉलो कर लेंगे, ठीक है, टेलीग्राम पर फॉलो कर लेंगे, ठीक। चलिए तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे एक नया टॉपिक के साथ। Thank you very much.